तो good morning to all of you. जैसा कि आप सभी को पता है कि जो हिस्ट्री के जो वीडियो चल रहा है, यानी हिस्ट्री के जो क्लास चल रहा है, उसमें बहुत सारे वीडियो को अपलोड किया जा चुका है। आज से हम लोग शुरू करेंगे लोग, आज से हम लोग शुरू करेंगे लोग Geography एक नए सब्जेक्ट के साथ पढ़ना है, एक नया टॉपिक के साथ एक नया सब्जेक्ट शुरू कर रहे हैं लोग, जिसका सब्जेक्ट का नाम क्या है, Geography. अब देखो Geography में क्या क्या कैसे पढ़ना रहता है, उस सारी चीज़ों को डिटेल में समझा देंगे, ठीक है। और जो भी हिस्ट्री के जो बच्चे क्लास देख रहे हैं वो सारे बच्चे बताएंगे कि किसे हिस्ट्री क्लास कैसा रहा, और ये जो Geography class चल रहा है इस क्लास को जब देखोगे तो मेरी गारंटी है कि ऐसा बेहतर क्लास आपको कहीं नहीं मिलेगा, ठीक है। सबसे पहले आप क्लास देखो, जितने नए बच्चे भी हैं, जितने पुराने बच्चे, पुराने बच्चे तो ऑलरेडी मुझे जानते हैं, जितने नए बच्चे हैं वो सबसे पहले क्लास देखे, अगर क्लास आपको अच्छा लग रहा है, समझ आ रहा है, तो सबसे पहले आपका काम बनता है कि जो सब्सक्राइब करने वाला बटन है उसको पहले प्रेस कर दे और बेल आइकन को ऑन कर दे, ताकि ऐसा ऐसा बेहतरीन वीडियो आपको मिलते रहे। मेरा काम है पूरे दुनिया का आपको सैर कराना, पूरी दुनिया यानी कि Geography में ऐसा मैं Geography पढ़ाऊंगा कि आप बैठे बैठे मोबाइल में ही पूरी दुनिया को सैर कर लेंगे, बेहतरीन तरीके से समझ आएगा। मैप होगा तो मैप, मैप से पढ़ाएंगे, पूरी दुनिया घूमना होगा तो पूरी दुनिया घुमाएंगे, ब्रह्मांड होगा तो ब्रह्मांड को बेहतर तरीके से समझाएगा। यानी कि क्लास बहुत ही जबरदस्त चलने वाला है, आप लास्ट तक टिके रहिए, देखते रहिए, खुद ब खुद समझ आ जाएगा कि कैसा क्लास है, समझ आएगा कि नहीं समझ आएगा, ठीक है। तो इसको शुरू करते हैं। तो मैं हूं आलमगीर आलम और आप देख रहे हैं अपना ही channel Alam study centre zero eight, ठीक है। तो सबसे पहले यहां देख सकते हैं लिखा हुआ Astronomy, खगोल विज्ञान। देखो ये क्या होता है, ब्रह्मांड का अध्ययन को कहते हैं खगोल विज्ञान, या इंग्लिश में बोलते हैं उसको Astronomy. क्या बोलते हैं? अब क्वेश्चन पूछ देगा सीधे सीधे, ये से होता है ब्रह्मांड, ठीक है। ब्रह्मांड का अध्ययन क्या कहलाता है? खगोल विज्ञान, या इंग्लिश में बोल देंगे Astronomy. वही बात हुआ, ब्रह्मांड का अध्ययन क्या कहलाएगा? खगोल विज्ञान। समझ आए? अब ब्रह्मांड में क्या क्या है, यानी ब्रह्मांड में क्या क्या है, तो बहुत सारे बच्चे तो कम से कम इतना तो जानते होंगे कि ब्रह्मांड में तारा होगा, ग्रह होगा, उपग्रह होगा, जैसे चंद्रमा है, उसके बाद से आकाश गंगा है, ये से कम से कम ये इस नाम से तो कम से कम बच्चों को पता होगा, रिलेट कर पा रहे होंगे कि मैं क्या बोल रहा हूँ। और बा-, रही बात कि आकाश गंगा एक्चुअली में होता क्या है, कैसे होता है, उसके बारे में बताना, तारा में क्या क्या विशेषता है या तारा कैसी होती उसके बारे में बताना, तो वो सारी चीज़ें समझाया जाएगा। कम से कम इतना तो पता होना चाहिए ना कि ब्रह्मांड में है क्या, ठीक है। तो ब्रह्मांड के अध्ययन क्या कहलाता है? खगोल विज्ञान या Astronomy कहते हैं। अब जो ब्रह्मांड की जो रचना यानी ब्रह्मांड के बारे में जिसने थ्योरी जो दिया, यानी जिसने सिद्धांत बताया कि ब्रह्मांड कैसे बना होगा, उस सिद्धांत को कहते हैं बिग बैंग थ्योरी। क्या बोलते हैं? यानी ब्रह्मांड को जिसने, ब्रह्मांड का जिस सिद्धांत को क्या कहते हैं? बिग बैंग थ्योरी या बिग बैंग सिद्धांत कहा जाता है, ठीक है। और किसने ये दिया सिद्धांत? तो एक अमेरिकी पादरी था जॉर्ज लेमेंतेरे, क्या नाम था उसका? जॉर्ज लेमेंतेरे ने, उसी ने क्या किया, ये सिद्धांत दिया। कौन सा सिद्धांत? बिग बैंग थ्योरी सिद्धांत दिया, यानी बिग बैंग थ्योरी दिया, ब्रह्मांड की रचना कैसे हुई उसके बारे में समझाया, बताया, ठीक है।
अब जो देखो ब्रह्मांड में, अब देखो कितना अजीब है, जब जब देखोगे तो खुद समझ आएगा, इतने ताज्जुब हो जाएगा तुमको जान के कि मान के चलो कि ये जो ऐसे क्या होता है, इसको मैं अभी बता रहा हूँ, पहले इसको देखो समझो पहले। ये जो है ना, इसको बोलते हैं आकाशगंगा। क्या बोलते हैं? आकाशगंगा। क्या है ये? आकाशगंगा। अब आकाशगंगा क्या होता है उसको मैं समझा दूंगा, पहले इसको देखते चलो। ये भी क्या है? ये भी आकाशगंगा। क्या है? आकाशगंगा। ये भी क्या है? आकाशगंगा, ठीक है। उसके बाद मान के चलो एक ही कलर रखते हैं, नहीं तो बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि अलग अलग कलर से क्यों कर दिए सर। क्लास में है ना बच्चे ऐसे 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 होशियार बच्चे हैं ना कि भाई क्या बोले। इसको जैसे आकाश गंगा ब्लू कलर से किया होना, रेड कलर से जैसे कर दूंगा तो बोलेगा सर ये रेड कलर क्यों कर दिया आकाश गंगा, ये दूस, दूसरे आकाश गंगा रेड कलर का है क्या? मतलब पूरी तरह से खत्म खत्म बच्चे रहते हैं, कुछ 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 रहते हैं, सब नहीं, बस समझो। तो ब्लू कलर से ही बेस्ट है। अब तो समझो इस, ये आकाश गंगा, ये भी आकाश गंगा, ये भी आकाश गंगा, पूरे ब्रह्मांड में जिसको नहीं पता होगा ना जानकर हैरान हो जाएगा। पता है कितना आकाश गंगा है पूरे ब्रह्मांड में? सौ अरब आकाश गंगा है। सौ अरब आकाश गंगा है। कितना है? सौ अरब आकाश गंगा। समझ आ रहा है? पूरे ब्रह्मांड में कितने आकाश गंगा है? सौ अरब आकाश गंगा। अब एक और चीज जानो कि अब ये कुछ कोई अगर जो बच्चे जीरो लेवल से पढ़ रहे होंगे ना उनको पढ़ने में ज्यादा मजा आएगा, और जो बच्चे पहले से कुछ कुछ जानते होंगे ना, जैसे कहानी सुने हो अलकत घघरी छलकत जाए, जो कुछ कुछ जानता रहता है ना वो थोड़ा उब, उबियाने लगता है, है ना, कि ऐसा ऐसा हम जानते हैं जानते हैं जानते हैं। क्लासों में पूछते हैं कोई कोई बच्चों से ना तो कहते हैं सर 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 हम जानते हैं जानते हैं, पहले ही अब लब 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 करने लगता है सर, ठीक है। और जो जीरो लेवल से पढ़ता है ना खूब सुनता है, आकाश सर एकदम जबरदस्त बता रहे हैं, सौ अरब आकाश गंगा, सौ अरब तारा, ब्रह्मांड, एकदम मतलब क्या है एकदम वो अच्छा समझता है लोग। तो नए जो बच्चे ना जो कुछ नहीं जानता होगा ना उसको बेहतर समझ आएगा। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ जो कुछ नहीं जानते हैं वो टिके रहें, लास्ट में खुद तुमको Geography इतना बेस्ट हो जाएगा तुम सोचा भी नहीं होगा, ठीक है। तो अब क्या बोले हम कि जो आकाश गंगा कितनी है पूरे ब्रह्मांड में, सौ अरब आकाश गंगा है। कितनी है? सौ अरब आकाश गंगा। एक आकाश गंगा में जानकर ताज्जुब हो जाएगा कि एक आकाश गंगा में सौ अरब तारा है। क्या है? सौ अरब तारा। अब सुनो आकाश गंगा होता क्या है। बहुत सारे तारों का समूह जब एक जगह इकट्ठा हो जाता है तो उसी को बोलते हैं आकाश गंगा। और कितना तारा इकट्ठा होता है? सौ अरब तारा जब एक जगह इकट्ठा हो गया, यानी कि इतने दूर में सौ अरब तारा है। सौ अरब तारा जब एक जगह इकट्ठा हो गया तो इसको बोलेंगे आकाश गंगा। क्या बोलेंगे? आकाश गंगा, मिल्की वे, ठीक है। क्या बोलेंगे? आकाश गंगा। क्या बोलेंगे? आकाश गंगा, ठीक है, मिल्की वे इसको बोलेंगे। यानी कि एक जगह सौ अरब तारे जब इकट्ठा हो गए उसको बोलेंगे आकाश गंगा। यहां भी सौ अरब तारा है, यहां भी सौ अरब तारा है, यहां भी सौ अरब तारा है। और ऐसा नहीं ऐसा आकाश गंगा पूरे ब्रह्मांड में कितना है? सौ अरब आकाश गंगा है। अब कोई पूछे कि पूरे ब्रह्मांड में तारा कितना है तो सौ अरब गुने सौ, सौ अरब कर देना लो, अब गिनते रहना, कैलकुलेटर में भी खत्म हो जाएगा। यानी कि असंख्य तारे हैं। कितना तारा है पूरे ब्रह्मांड में? कोई पूछे कितना तारा है तो असंख्य तारे हैं। क्या है? असंख्य तारे।
अब कोई पूछे कि आकाशगंगा कितनी है तो सौ अरब है। तारा कितना है तो एक आकाशगंगा में सौ अरब तारे हैं, और ऐसे ऐसे आकाशगंगा सौ अरब खुद मौजूद है। अब सौ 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 इतना बार बोल दिए कंफ्यूजन करता है कैसे सौ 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 खाली सौ बोल रहे हैं सर, छोड़ो सौ अरब को बातें खत्म कर दो। बस समझो कि आकाशगंगा होता क्या है। बहुत सारे तारों का समूह आकाशगंगा कहलाता है। क्या कहलाता है? बहुत सारे, यानी कि बहुत ढेर एकदम असंख्य तारों का समूह क्या कहलाता है? आकाशगंगा कहलाता है। बस इतना समझ आया कि नहीं समझ आया? यानी कि या बिग बैंग थ्योरी समझ गए, ब्रह्मांड की उत्पत्ति हुई बिग बैंग थ्योरी से। ब्रह्मांड समझ गए कि बहुत सारे आकाशगंगा मिलकर क्या बनाते हैं? ब्रह्मांड बनाते हैं। और आकाशगंगा क्या है? बहुत सारे तारे मिलकर आकाशगंगा बनाते हैं। ठीक है, हमारी जो आकाशगंगा है, हमारी जो आकाशगंगा यानी हम किस आकाशगंगा में रहते हैं, उस आकाशगंगा का क्या नाम है? मंदाकिनी। क्या नाम है? मंदाकिनी। मंदाकिनी। हमारी जो आकाशगंगा है उसकी क्या नाम है? मंदाकिनी। हमारी आकाशगंगा का नाम है मंदाकिनी। ठीक है, अब मान के चलो हमारी जो आकाशगंगा, मान के चलो ये मंदाकिनी है, हमारी है। ठीक है, मंदाकिनी आकाशगंगा, यानी इसी में हमारा सूरज वगैरह ग्रह जो पृथ्वी जो है इसी आकाशगंगा में कैसे है वो भी समझ आ जाएगा, पहले इतना समझो। अब इसके नजदीक में कोई ना दूसरा दूसरा आकाशगंगा कोई ना कोई होगा, तो दूसरा जो आकाशगंगा है उसका नाम है देवयानी। यानी कि हमारी आकाशगंगा मंदाकिनी से दूसरी जो आकाशगंगा है वो कौन सी है? दूसरी जो सबसे नजदीक में है देवयानी। कौन सी है? देवयानी। अब पता है कितना नजदीक है? ज्यादा दूर नहीं है, दो करोड़ वर्ष दूर है। <laughs> देखो Geography में थोड़ा दूरी को कहा जाता है कई लाख वर्ष, कई लाख किलोमीटर दूर। Geography में थोड़ा थोड़ा मतलब होता है बहुत दूर, और ज्यादा हो जाएगा ना तो करोड़ों अरबों चल जाएगा। समझ आएगा कि समझ आएगा? तो सबसे नजदीक कौन सा दूसरी आकाशगंगा है? तो देवयानी आकाशगंगा है जो मंदाकिनी के सबसे नजदीक है, और वो भी कितना नजदीक है? तो दो करोड़ वर्ष नजदीक है। समझ आया? इतना मतलब दो करोड़ वर्ष लग जाएगा यहाँ से यहाँ जाने में। समझ आ रहा है? बस यही अपने आकाशगंगा में ठीक है, ज्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं। एक और है, इसके बाद एक और वैज्ञानिकों ने खोज दिया, उसको बोला लो N G C N S G N S G M thirty three. M thirty three सिर्फ याद रखो, एम थर्टी थ्री जो है कौन से आकाशगंगा? N G C, N G C, N G C यहाँ लिखे हुए हैं, एन जी सी, यहाँ देख सकते हैं लिखे हुए हैं N G C M thirty three जो है कौन सी है? एक और जो है आकाशगंगा खोजी गई, जैसे मंदाकिनी अपनी आकाशगंगा है, देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है। देवयानी जो है सेकंड जो आकाशगंगा है, यानी इसके नजदीक में है जो, उसके बाद उसके बाद जो थर्ड नंबर पर जो आकाशगंगा है जो हमारी आकाशगंगा से नजदीक है वो N G C M thirty three है। कौन है? M G C M thirty three है। बस इतना समझो, हो गया। समझ आया कि नहीं समझ आया? आकाशगंगा समझ गए कि नहीं समझ गए? अब देखो तारामंडल किसे कहते हैं।
अब इतना कम से कम बताओ कि इतना समझ आया कि नहीं समझ आया, इतना समझ आया कि नहीं समझ आया ना। देखो वीडियो भी काफी लंबा होता जा रहा है, बस इस, इसको इतना समझ जाओ कि इतना समझ आया कि नहीं समझ आया कि आकाश गंगा किसे कहते हैं, समझ गए ना। अब देखो आकाश गंगा में अब हम लोग क्या समझना है, आकाश गंगा समझ गए, अब समझना है तारामंडल। देखो कैसे तरह जल्दी जल्दी समझो तो बेहतर तरीका से समझ आएगा। देखो पहला क्लास है इसीलिए थोड़ा सा वीडियो लंबा हो जाएगा क्योंकि समझाने में ज़्यादा टाइम लगेगा। आगे से जो जितना भी क्लास होगा ना उसमें जल्दी जल्दी समझ जाओगे, तुरंत समझ जाओगे। अब देखो तारामंडल किसे कहते हैं, तो जो ये पूरा आकाशगंगा है ना, ये पूरे अभी बोला है कि सौ अरब तारों का समूह को क्या बोलते हैं, आकाशगंगा बोलते हैं। यानी पूरा तारे हैं, ये जितना डॉट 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 मार रहे हैं ना, ये सब तारा है। यहाँ के जो नजदीक का जो तारा है ना, यहाँ के नजदीक के जो ये जो तारे हैं ना, यहीं पे हमारा सूरज है, यहीं पे एक तारा है, इसको मान के चलो रेड कलर से मार देते हैं, अब समझ आएगा लइकवन के कि मार्ट सब अबे सही बना रहे हैं, ठीक है। ये हो गया हमारा सूरज, हुआ कि नहीं सूरज। अब जो क्या हुआ, सूरज के नजदीक के जो तारे, सूरज के नजदीक के जो तारे, नवासी को जो तारा था, अठासी या नवासी कोई भी मान सकते हो, बहुत सारी किताबों में अठासी देता है या और मतलब नवासी, अट्ठासी और नवासी को जो तारा था, अभी बोले कि सौ अरब तारा है ये पूरा आकाशगंगा में, तो सूरज के नजदीक में जितना को नवासी को जो तारा होगा ना, उसी तारवा का बोला गया तारामंडल। क्या बोला गया? तारामंडल। क्या बोला गया? जो नवासी को तारा है उसको क्या बोला गया? तारामंडल। समझ आया कि नहीं समझ आया? तारामंडल। जो नवासी को तारा है उसको बोला गया तारामंडल। क्या बोला गया? तारामंडल। अब समझो, अब उसके बाद जो सूरज के नजदीक के सत्ताईस गो जो तारा है, सत्ताईस गो तारा जो है, सत्ताईस गो, उसको बोला गया नक्षत्र। नक्षत्र क्या बोला गया? नक्षत्र। समझ आया कि नहीं समझ आया? नहीं समझे? फिर से समझो, बेहतर तरीका समझो। अभी बताएं कि सौ अरब तारा है, अब समझो, मान के चलो यहाँ हमारा सूरज होगा, ये हो गया हम लोग का सूरज, हुआ कि नहीं हुआ सूरज? ठीक है। अब सूरज क्या है, जितना भी तारा है ना सब सूरजे है। कैसे सूरज है अभी बताएंगे, तुम लोग को समझ आ जाएगा। इतना समझो कि जितना भी तारा है सब सूरज है, यानी कि सूरज भी तारा है और तारा भी सूरज है, यानी सेम चीज है, सेम तरह, ठीक है। अब जो तारे के नजदीक, ये जो सूरज के नजदीक में जितने भी तारे हैं, ये जितने भी तारे हैं, जितने भी ये तारे हैं, इसमें से मान के चलो यहां तक आ गया नवासी गो तारा, कौन आ गया? एटी नाइन गो तारा, तो इसको क्या बोलेंगे? तारामंडल। यानी इतना ग्रुपों को बोलेंगे तारामंडल। अब इसके नीचे जो है मान के चलो इतना ग्रुप आ गया, मान के चलो इसको दूसरे कलर से कर देते हैं, इतना ग्रुपों में जो आ गया ये ग्रुप मान के चलो इसमें आ गया कितना? सत्ताईस गो तारा, तो इसको क्या बोलेंगे? नक्षत्र। क्या बोलेंगे? नक्षत्र। यानी सूरज से सत, नजदीक सत्ताईस तारे को नक्षत्र कहते हैं और सूरज से नजदीक नवासी तारे को तारामंडल कहते हैं। क्या बोलते हैं? तारामंडल। यानी नवासी तारामंडल, ताराओं का जो समूह होगा, 89 तारा का जो समूह होगा उसको बोलेंगे तारामंडल। और 27 जो है, 27 जो तारा का समूह जो होगा उसको बोलेंगे नक्षत्र। समझ आया कि नहीं समझ आया? अब नक्षत्र समझ गए, तारामंडल समझ गए कि नहीं? अब इसी में होता है राशि। ये नक्षत्र क्या करता है लोग ना, इसको डिवाइड कर देता है। जैसे राशि होता है बारह गो, बारह क्या होता है राशि। जो पंडित जी देखता है कि हई राशि हऊ राशि, शनि राशि तो कौन राशि, कौन मेष राशि तो कौन नहीं होता, मेष राशि वृषभ राशि नहीं होता। पंडित जी हम लोग का काम नहीं है, पंडित जी का काम है राशि देखने का। तो यही बारह को राशि बांट देता लो, इसी को डिवाइड कर देता लो, ठीक है। इसी को डिवाइड करके मतलब चौबीस को हुआ ना जी, बारह महीना होता है ना, तो इसीलिए बारह राशि होता है। बारह महीना में बारह को राशि, बारह महीना में होता है बारह राशि। अब उसमें क्या होता है ना, दो दो नक्षत्र, दो गो से ज्यादा नक्षत्र एक गो राशि में घुस जाता है। वो सब पंडित जी वाला काम। बस इतना समझो कि राशि बारह गो, नक्षत्र सत्ताईस गो और नवासी गो तारामंडल होता है। अब तारामंडल क्या होता है उसको समझा दिए। सूरज से जो नवासी को जो तारे हैं उससे नजदीक में उसको तारामंडल बोलेंगे, और सूरज से जो सत्ताईस को तारे हैं उसको नक्षत्र बोलेंगे। और जो राशि जो है, ये तारा वारा से मतलब नहीं है, राशि जो है बारह गो राशियां हैं, वो पंडित जी लोगों का काम है, ठीक है। तो नक्षत्र समझ गया, तारामंडल समझ गया। ध्रुव क्या है? ध्रुव, ध्रुव एक ऐसा तारा है, ध्रुव तारा, इसको बोलते हैं ध्रुव तारा। देखो ध्रुव तारा, ध्रुव तारा जो है ना, ये एक ऐसा तारा है जो हमेशा नॉर्थ साइड में दिखाई देता है। पहले जब दिशा वगैरह नहीं था ना, मतलब कंपास वगैरह दिशा का नहीं पता चलता था ना, तो रेगिस्तान वगैरह मान लो कोई घूम रहा है, मतलब आसमान जहाँ से साफ दिख रहा है, फील्ड वगैरह में कहीं भी जा रहा है रात में के समय में, तो उसको दिशा कैसे पता लगाता था लोग? तो ध्रुव तारा दिखता था लोग कि इस दिशा में, चाहे कहीं भी ध्रुव तारा दिख गया तो समझ आता था, उन लोग पता कर रहे थे लोग ये जो है नॉर्थ दिशा है, यानी कि इधर नॉर्थ हो गया, अगर इधर ध्रुव दिख रहा है ध्रुव तारा तो इधर नॉर्थ हो गया, इधर साउथ हो गया। तो उस तरह ध्रुव तारा से एक ऐसी तारा है जो रात के समय दिखाई देती है, जो उत्तर दिशा का माना उत्तर दिशा का सूचक होता है, यानी उत्तर दिशा की, उत्तर दिशा के बारे में हमें बताता है। यानी ध्रुव तारा दिख गया तो यानी क्या समझ आ गया कि ध्रुव तारा जिस, जिस साइड में दिख रहा है वो साइड उत्तर दिशा है, ठीक है, नॉर्थ डायरेक्शन है, ठीक है। समझ आया कि नहीं समझ आया? ध्रुव तारा समझ आया कि नहीं समझ गए? अब समझेंगे तारा। अभी बताएं कि जितने भी ब्रह्मांड में जो डॉट डॉट बना रहा है सब तारा है। और तारा बनता कैसे है समझो पहले, तारा कैसे बनता है, तारा कैसे बनता है, तो तारों की उत्पत्ति कैसे हुई ना, तारों की सबसे पहले उत्पत्ति हुई, सबसे पहले क्या था, एक विरल गैस था। ये देखिए जैसे वी वी जी लिखे हैं वही हो गया विरल गैस। तारा पहले एक विरल गैस था, ऐसे पूरा गैस, पूरा गैस था, पूरा गैस, वो गैस के कण धीरे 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 इकट्ठा होते गए, इकट्ठा होने के बाद निहारिका बन गए। विरल गैस से क्या बनता है, विरल गैस, विरल गैस से क्या बनता है, याद रखना, विरल गैस से क्या बनता है, निहारिका।
निहारिका। निहारिका क्या होता है? निहारिका जब क्या होता है कि निहारिका में होता है हाइड्रोजन, और ये हाइड्रोजन ही संलयन विधि द्वारा हीलियम में बदल देता है। किस विधि द्वारा? संलयन। याद रखना, ये क्वेश्चन पूछता है कि हाइड्रोजन जो है किस विधि द्वारा हीलियम में कन्वर्ट होता है, तो संलयन विधि द्वारा। किसमें? तो तारों में, तारों में या सूरज में। अभी मैंने बोला कि सूरज और तारा क्या है, दोनों एक ही है। सूरज और तारा दोनों बोलेंगे तो एक ही होता है। तो अगर सूरज में पूछेगा कि ऊर्जा कैसे उत्पन्न होती है या सूरज कैसे अपना जीवन काल चला रहा है, यानी सूरज कैसे जिंदा है, तो हाइड्रोजन हीलियम में कन्वर्ट हो रहा है। कैसे कन्वर्ट हो रहा है? संलयन विधि द्वारा। यानी ऊर्जा सूरज को, सूरज से ऊर्जा कैसे निकलती है, तो हाइड्रोजन से हीलियम में कन्वर्ट होता है, इसी से ऊर्जा निकलते रहती है। ये कौन सी विधि है? संलयन विधि है। तो सबसे पहले विरल गैस था, विरल गैस निहारिका के रूप में बना। निहारिका क्या हुआ, निहार, निहारिका जो है क्या करता है, निहारिका हाइड्रोजन को हीलियम में कन्वर्ट करना शुरू कर देता है। उसके बाद क्या हो जाता है, तारा की उत्पत्ति हो जाती है। समझ आया कि नहीं समझ आया? तारा की उत्पत्ति हो गई, तारा बन गया कि नहीं बन गया? विरल गैस से निहारिका, निहारिका से तारा बन गया। अब तारे की ऊर्जा कैसे मिल रही है, तो हाइड्रोजन हीलियम में बदल रहा है। किस विधि द्वारा? संलयन विधि द्वारा। समझ आया कि नहीं समझ? देखो इतना बार मैं समझा रहा हूँ क्योंकि पहला क्लास है, इसीलिए आगे से इतना बार समझाने की जरूरत नहीं पड़ेगा। एक बार समझ जाओगे तो नहीं सम, बाद में समझाने की जरूरत नहीं पड़ेगा। तारा समझ आया कि नहीं समझ आया? अब बताओ क्वेश्चन अगर पूछ देगा कि तारे के पास अपनी ऊर्जा है कि नहीं है, है कि नहीं ऊर्जा अपनी? है, अपनी ऊर्जा है। अपनी ही ऊर्जा से ना हाइड्रोजन को हीलियम में कन्वर्ट कर रहा है। यानी पूछे क्वेश्चन कि तारे के पास अपनी ऊर्जा होती है कि नहीं होती है, तो होती है। फिर क्वेश्चन पूछता है कि तारे के पास अपनी उष्मा होती है कि नहीं, गर्मी। जाहिर सी बात है हाइड्रोजन हीलियम कन्वर्ट हो रहा है संलयन विधि द्वारा, तो उस जिस उसमें से ऊर्जा निकल रहा है तो उष्मा भी होगा, गर्मी भी होगी। सूरज से गर्मी मिलता है, मिलता है ना, तो तारा भी वही है। तारा और सूरज दोनों एक ही चीज है, ठीक है। तारा थोड़ा, एक तारा जो सबसे नजदीक आ गया उसको हम लोग सूरज बोलने लगे, बाकी सब सब तारा बहुत दूर दूर है, इसीलिए उसको हम लोग तारा बोलते हैं लोग, क्योंकि दूर दिखता है तो टिमटिमाटे दिखता है, नजदीक आ जाता है तो वो सूरज की तरह धधकते रहता है। समझ आया कि नहीं समझ आया? तो सूरज में गर्मी है कि नहीं है? है, तो तारे में भी गर्मी है। सूरज के पास अपना ऊर्जा है कि नहीं है? है, तो तारे में भी ऊर्जा है। समझ आया कि नहीं समझ आया? तारा समझ आया कि नहीं समझ गया? तारा समझ आ गया एक ही बार, एक ध्रुव तारा, हाँ ध्रुव तारा और तारा समझ आ गया। अब सूरज के बारे में बता रहे हैं कि सूरज के बारे में ऐसे ऐसे सौर मंडल एक अलग चैप्टर, उसको बाद में थोड़ा सा डिटेल में समझा देंगे। बस सूरज को इतना छोटा सा समझ जाओ कि सूरज को जितने तारे हैं सभी सूरज है, या, यानी कि सूरज जो है एक तारे का ही रूप है। समझ आया कि नहीं समझ आया? तारा ही है, एक छोटा सा जो नजदीक आ गया ग्रह के उसको हम लोग सूरज बनने लगे लोग, बाकी जितना भी दूर है उसको हम लोग तारा बोलते हैं लोग। समझ गए? तारों का रंग जो है ताप पर निर्भर करता है, टेम्परेचर पर। तारों का रंग जो क्या करता है, ताप पर निर्भर करता है। लाल रंग का अगर है, लाल है, सफेद है और नीला है, तीन कलर होता है तारे का। लाल है तो निम्न ताप, निम्न ताप है, यानी कि लाल रंग का अगर तारा दिख रहा है तो उसके पास क्या है, निम्न ताप है। सफेद है तो मध्यम ताप है, याद रखना। सफेद रंग का अगर दिख रहा है तो मध्यम ताप है उसके पास। नीला है तो उच्च ताप है। ये क्वेश्चन पूछता है कि तारों का उच्च ताप किस कलर में, किस कलर में दिखता है, यानी कि तारों का कैसे पता चलेगा कि उच्च ताप वाली तारा है, यानी उसके पास ऊर्जा जो है बहुत ज्यादा उच्च है, यानी हाई लेवल की ऊर्जा है। तारे का कलर अगर नीला हो तभी दिखेगा, तारे का कलर अगर सफेद हो तो उसके पास क्या है, मध्यम ताप है। तारे का कलर अगर लाल हो गया हो तो वो निम्न ताप उसके पास बचा हुआ है। समझ आएगा ना, समझ गया? यानी तारों का रंग क्या, क्या चीज पर निर्भर करता है, उसके तापमान पर निर्भर करता है, और तापमान डिसाइड करता है, तापमान बताता है क्या, कलर को दर्शाता है। यानी लाल है तो कम ताप है, सफेद है तो थोड़ा सा मध्यम मतलब ताप है, और ब्लू है, नीला जो है तो बहुत ज्यादा ताप है, उच्च ताप है। समझ आएगा नहीं समझ आया? समझ गए? निर्माण बता दिए कि विरल गैस से क्या बनता है, निहारिका बनता है। निहारिका जो संलयन विधि द्वारा, जहां लिखा हुआ है संलयन विधि द्वारा तारे का निर्माण करती है। समझ आए कि नहीं समझ? मतलब तारे का निर्माण अभी जस्ट बताएं, समझा दिए। अब यहाँ लिखा हुआ आकाश गंगा, वही चीज को बताएं कि सौ अरब तारा होता है एक आकाश गंगा में, ठीक है। आकाश गंगा की जो आकृति जो होती है सर्पिलाकार, बनाए थे सर्पिलाकार, भला नहीं बोले हैं लेकिन ऐसे ही ना बनाए थे, इसी को बोलते हैं सर्पिलाकार, यानी सर्प की तरह लंबा ऐसे ऐसे गोल हो गया, ये हो गया सर्पिलाकार। समझ आए कि नहीं सर्पिलाकार? यानी कि पूछ देगा कि आकाश गंगा की आकृति यानी आकार कैसी होती है, तो सर्पिलाकार, सर्पिलाकार होता है, ठीक है। अब इसका निर्माण कब हुआ है, तो 12 बिलियन वर्ष पूर्व हुआ है, 12 बिलियन वर्ष। तो इसीलिए बोले इसमें डाटा वगैरह जो डिजिट वगैरह है, यानी कितना वर्ष पहले कितना वर्ष, ये सब याद करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि बहुत पहले पहले होता है। मुंह उठा के ऐसे भी लिख दोगे कि कई करोड़ों वर्ष पहले हुआ है, बस आंसर सही हो गया, ठीक है। तो 12 मिलियन वर्ष पूर्व आकाशगंगा की निर्माण हुई है। सुपर क्लस्टर बोलते हैं, एक चीज बात याद कर लो, सुपर क्लस्टर क्या चीज होता है, एक वर्ड बस। सुपर क्लस्टर बोलते हैं जब तीन आकाशगंगों का समूह एक जगह होता है, जैसे कि अपनी आकाशगंगा मंदाकिनी, उसके बाद बोले थे कि उसके एक नजदीक का था देवयानी, और एक और नजदीक का था कौन था, N G C M thirty three. तीनों का एक ग्रुप बन गया ना, तीन तीनों का अपना अपना ग्रुप बना लिया लो, जब तीन का एक ग्रुप बन जाता है उसको बोलते हैं सुपर क्लस्टर। क्या बोलते हैं, सुपर क्लस्टर। यानी कि तीन आकाशगंगा जब अपनी ग्रुप बना लेती है तो उसको बोलते हैं क्या, सुपर क्लस्टर। समझ आया कि नहीं समझ? सुपर क्लस्टर अभी बताया। उसके बाद क्या दिया हुआ है, मंदाकिनी जो अपनी आकाशगंगा उसके नजदीक में Devyani, N G C M thirty three second number पर जो नजदीक में है मंदाकिनी के, ये आकाशगंगा, ठीक है। सूर्य जो चक्कर है ढाई सौ किलोमीटर प्रति सेकंड से लगाता है, ठीक है। सूर्य जो है, अब देखो अभी बताया है कि अभी समझा है कि ये हो गया हमारी आकाशगंगा, हुआ कि नहीं आकाशगंगा।
अब बहुत सारे बच्चे को नहीं पता होगा कि सूरज भी चक्कर लगाता है। आज तक हम लोग जानते होंगे कि बहुत सारे बच्चे होंगे तो बहुत सारे बच्चों को तो पता भी नहीं होगा, सबको जानता होगा लेकिन ग्रह जो है सूरज के चक्कर लगाते हैं, बचपन से पढ़ते आ रहे हो, लेकिन सूरज भी चक्कर लगाता है। सूरज क्या चक्कर लगाता है? मान के चलो सूरज जो आकाशगंगा, यही ना बोले कि यहीं पे रहे हैं सूरज, तो सूरज भी इस आकाशगंगा का चक्कर लगाता है, इस आकाशगंगा का चक्कर लगाता है। पता है कितना समय लग जाता है इसको आकाशगंगा यहाँ से इसको पार करने में, यहाँ तक आने में। देखो पृथ्वी यहाँ पे है मान के चलो, तो पृथ्वी को सूरज के चक्कर लगाने में कितना टाइम लगता है? तीन सौ पैंसठ दिन लगता है, तब ना एक साल होता है पूरा। चक्कर लगाने में कितना टाइम लगता है? तीन सौ पैंसठ दिन। उसी तरह सूरज को ये आकाशगंगा का पूरा चक्कर लगाने में कितना समय लगता है? पच्चीस करोड़ वर्ष। कितना टाइम? पच्चीस करोड़ वर्ष। समझ आया कि समझ आया? पच्चीस करोड़ वर्ष लग जाता है इसको एक चक्कर लगाने में। समझ आया कि नहीं समझ आया? यानी कि एक चक्कर लगाएगा तो पता नहीं हम लोग को धरती रहेगा कि नहीं रहेगा, यानी हम लोग का तो कई गो पुस्तान बीत जाएगा, पता नहीं चलेगा। पच्चीस करोड़ वर्ष एक चक्कर पूरा लगाने में लगता है सूरज को। समझ आया कि नहीं समझ आया? एक, एक चक्कर लगाने में। और स्पीड कितना रहता है? ढाई सौ किलोमीटर प्रति सेकंड के स्पीड से चलता है, ढाई सौ किलोमीटर प्रति सेकंड। यानी कि चंपारण से एक सेकंड में पूर्णिया, मतलब इस बिहार के इस छोर से उस छोर चल जाओगे लगभग दो सेकंड में। लगभग कितना है? चार सौ तिरासी किलोमीटर है बिहार की, बिहार की इधर से चल जाएंगे पश्चिम से, वेस्ट से ईस्ट, पूरब से पश्चिम चार सौ तिरासी किलोमीटर है, ठीक है। तो दो सेकंड में बिहार पार सूरज का। सूरज की स्पीड कितनी होती है? इतना स्पीड रहता है, ढाई सौ किलोमीटर प्रति सेकंड की स्पीड से चलता है, तब जाकर पच्चीस करोड़ वर्ष लग जाएगा इस पूरे आकाशगंगा को एक बार चक्कर पूरा लगाने में। और एक बार ये जब, जब चक्कर पूरा लगा लेता है सूरज, तो उसको क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं उसको? क्या बोलेंगे? एक जो चक्कर पूरा लगाएगा तो उसको खगोलीय वर्ष, ब्रह्मांड वर्ष बोला जाएगा। क्या बोला जाएगा? ब्रह्मांड वर्ष या खगोलीय वर्ष बोला जाएगा, ठीक है। क्या बोला जाएगा? ब्रह्मांड वर्ष बोला जाएगा। अब ये लगाता किस, कैसे लगाता है? तो एंटी क्लॉकवाइज में, एंटी क्लॉकवाइज में जाता है। मान के चलो इधर से जाता है कि इधर से जाता है, होगा ना जी। अब घड़ी बताओ कैसे चलता है? ऐसे चलता है, टक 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 टक, ऐसे घड़ी चलता है, इसको बोलते हैं क्लॉकवाइज। अब मान लो घड़ी को उल्टा चलाओ, टक टक उल्टा घुमा दो, उल्टा घुमा दो, उसको बोलते हैं एंटी क्लॉकवाइज। समझ आया? समझ आया? ये हो गया घड़ी, मान के चलो, मान के चलो बारह छः तीन या नौ, घड़ी मान के चलो यहाँ घड़ी ऐसे हो गया, तो इधर ऐसे इधर ही भागता है, टक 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 इधर ही चलता है, ऐसे ऐसे घड़ी नीचे जाता है, उसको बोलते हैं क्लॉकवाइज। क्या बोलते हैं? क्लॉकवाइज। यही चीज होता है क्लॉकवाइज। और घड़िया उल्टा चलेगा तो उसको बोलेंगे एंटी क्लॉकवाइज। अब उल्टा ऐसे जा रहा है, यानी कि सूरज बताओ इधर जा रहा होगा कि इधर से जा रहा होगा, किधर से जाओगा बताओ? अगर इधर से ऐसे चलेगा तो ऐसे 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 चलेगा तो क्या हो जाएगा? क्लॉक हो जाएगा। इधर से चलेगा तो एंटी क्लॉक हो जाएगा। यानी कि जो सूरज की जो घूमने की परिक्रमण करने की दिशा जो है ऐसे है, क्या है? ऐसे हो जाएगा, तब ना एंटी क्लॉक हुआ।
हुआ कि नहीं हुआ? समझ गए कि नहीं समझ गए? एंटी क्लॉकवाइज में घूमता है सूरज, समझ गए कि नहीं समझ? यानी कि आज की वीडियो में क्या समझे लो, आज की वीडियो में समझे लो हम लोग ब्रह्मांड के बारे में, तारामंडल के बारे में, नक्षत्र के बारे में, ध्रुव के बारे में, तारों के बारे में, तारों कैसे बने। अब एक जो लास्ट जो बच जाता है तारे के ही बारे में। अब ये तारे को तो मैं पैदा कर दिया यानी जिंदा कर दिया कि विरल गैस निहारिका में कन्वर्ट होता है और निहारिका तारा बन जाता है, लेकिन तारे भी तो कहियो ना कहीं खत्म होता होगा, मरता होगा, तो जिंदा कर दिया, मुआने का भी काम मेरा ही है, मराने के मारने का काम भी मेरा ही है। यानी कि विरल गैस से क्या हुआ, निहारिका में बदल रहा है, ये हो गया विरल गैस। विरल गैस क्या बदल रहा है, निहारिका में, निहारिका में कन्वर्ट हो रहा है। अभी बताया ना विरल गैस क्या हो रहा है, निहारिका में कन्वर्ट हो रहा है। उसके बाद क्या बन जा रहा है, तारा बन जा रहा है, हुआ। अब तारे जब बहुत ज्यादा इसकी उम्र हो जाती है, एजेड हो जाते हैं, मरने के कगार पे आ जाते हैं, तो तारे क्या होते हैं, ब्लास्ट होना शुरू होते हैं। तारे जो होते हैं वो ब्लास्ट होना शुरू करते हैं। ब्लास्ट होने से पहले क्या होता है, तारों का आकार बढ़ने लगता है। तारों क्या होता है, आकार बढ़ने लगता है। देखो अभी बताया था कि विरल गैस धीरे धीरे सिकुड़ के एक जगह आता है तो निहारिका बनता है। निहारिका जब एक जगह इकट्ठा होता है तो तारा बन जाता है, ठीक है, तारा बन जाता है। फिर तारे जब खत्म होते हैं ना तो फैलने लगते हैं। अब फैलते जब है ना तो वो सूरज से या वो वर्तमान जो तारा होगी, अपनी तारा की जो आकार होगा उस आकार से अगर वन बाई फोर फोर मान के चलो डेढ़ गुना, वन पॉइंट फाइव मान करो, डेढ़ गुना, डेढ़ गुना से ज्यादा हो जाएगा तो ये स्थिति हो जाएगी, और डेढ़ गुना से कम हो जाएगा तो ये स्थिति हो जाएगी। ये क्या क्या है अभी बता रहा हूँ, देखो समझो। अगर जो स्टार है, जो तारा है, अपने आकार से डेढ़ गुना से छोटा रह गया, यानी डेढ़ गुना से बड़ा नहीं हुआ, तब वो बन जाएगा सफेद वामन। इसको बोलते हैं व्हाइट वामन, सफेद, सफेद दानव, श्वेत दानव। क्या बोलेंगे, श्वेत दानव। क्या बोलेंगे इसको, श्वेत दानव, श्वेत दानव, श्वेत दानव बन जाता है। यानी कि स्टार जो है डेढ़ गुना से छोटा रह जाता है, डेढ़ गुना से बड़ा नहीं होता है, तो वो बन जाता है श्वेत दानव। क्या बन जाता है, श्वेत दानव। और श्वेत दानव जो है और ज्यादा बुढ़ा जाता है, यानी एकदम मरी, मरने के कगार पे आ जाता है, तो क्या बन जाता है, ब्लैक दानव। यानी कि ब्लैक, क्या, ब्लैक दानव, ब्लैक दानव बन के क्या होता है, खत्म हो जाता है, भस्म हो जाता है तारा, ठीक है। यानी कि अगर तारा जो है मरने के कगार पर आ गया है, मरने के कगार पे आ गया है, इसको ये जो तारा जो है मरने के कगार पर आ गया है, इसको अभिनव तारा भी बोलते हैं। अभिनव तारा यानी अभिनव तारा जो है अब खत्म होने वाला है, इसको लाल दानव भी बोलते हैं। यानी कि पहले तो तारा है, अभी बताएं जस्ट कि तारों का कलर जो है उसके तापमान पर निर्भर करता है। लाल का मतलब हो गया सबसे कम, सबसे कम एनर्जी बचा है। सफेद का मतलब हो गया कि थोड़ा थोड़ा एनर्जी अभी है।
और ब्लू का मतलब हो गया कि सबसे ज्यादा एनर्जी है, यानी नाव का तारा जो एकदम गनगनाइल रहता है वो ब्लू रंग का होगा सब। और तनी तनी उमरदराज हो गया सब तो हो जाएगा कौन कलर का, सफेद कलर का। अब बूढ़ा गया लो तो लाल कलर का। अब जो बूढ़ा गया लो लाल कलर का उसी को बोलते हैं लाल दानव। क्या, यानी बुढ़ापा आ गया तारे का। अब जो बुढ़ापा आ गया तो बुढ़ापा के बाद फूल के मर जाता है लो तरवा, तो फूलता है लो ना, तो फूलने में डेढ़ गुना यानी वन पॉइंट फोर फोर के मान के चलो डेढ़ गुना, डेढ़ गुना से अगर बड़का हो गया सब, डेढ़ गुना से बड़का हो गया सब तो दोसर कुछ बन जाएगा सब। और डेढ़ गुना से छोटका हो जाएगा सब, अगर डेढ़ गुना से छोटा होगा सब तो सफेद दाना पहले बनेगा, उसके बाद से ब्लैक दाना बन के खत्म हो जाएगा। अब बड़का होगा तो क्या बनेगा उसको समझ लो। अगर डेढ़ गुना से ज्यादा बड़का हो गया लाल दानव, अभिनव तारा या लाल दानव कुछ बोलो, अभी बताएं कि लाल लाल कलर का हो जाएगा तो यानी बूढ़ा गया, सफा बूढ़ा गया है। तो अब डेढ़ गुना से अगर ज्यादा बड़का हो गया तो ये पल्सर और वो पल्सर और क्वेसर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पल्सर और क्वेसर। पल्सर मोटरसाइकिल मान के चलो, पल्सर और क्वेसर, पल्सर और क्वेसर का रूप धारण कर लेता है। और पल्सर और क्वेसर क्या है, वो जो पल्सर और क्वेसर जब तारा बनता रहता है लगता है गन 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 नाचते हैं। मान के चलो पल्सर मोटरसाइकिल से एकदम गनगना रहा है, पल्सर मोटरसाइकिल क्या कर रहा है, नचा रहा है खूब पल्सर मोटरसाइकिल को, ठीक है। तो पल्सर जब तारा जब बन जाता है, यानी कि जो तारा जो है डेढ़ गुना से बड़का हो जाता है, तो वो पल्सर का रूप धारण कर लेगा, चाहे वो क्वेसर का रूप धारण कर लेगा। क्या हो जाएगा, पल्सर या क्वेसर का रूप धारण कर लेगा। और ये पल्सर और क्वेसर क्या है, तो वैसे तारे हैं जो जिसकी जो गति होती है बहुत तेज हो जाती है, बहुत तेज। पल्सर मोटरसाइकिल की गति बहुत तेज हो जाती है, समझ आए कि नहीं समझ गया, बहुत तेज गति हो जाती है, उसी को बोलते हैं पल्सर या क्वेसर। वही यहाँ लिखे हैं पी और सी, पल्सर और क्वेसर। उससे भी अगर बाद की जब स्थिति आती है, यानी पल्सर क्वेसर बन गया, खूब गनगना रहा है, खूब नाच रहा है, अब और तो बुढ़ाएगा ना जी, उसके बाद भी तो फिर उसकी स्थिति आएगी, कई हजार वर्षों बाद फिर से उसका रूप चेंज होगा ना। अब क्या होता है, ये बन जाता है ब्लैक होल। यही ब्लैक होल है। बहुत सारा सोचता होगा कि ब्लैक होल है क्या, एगो होल होता होगा, छेद होता होगा, वही होगा ब्लैक होल। ऐसे नहीं, ब्लैक होल वैसे नहीं होता है। क्या होता है, ब्लैक होल वैसे नहीं होता है। क्या होता है, ब्लैक होल कोई ऐसे गोल छेद नहीं होता है ब्लैक होल, समझिए कि समझिए। ब्लैक होल क्या होता है, तारा होता है एक, वैसी तारा जब क्या होता है, वो वो तारा जब बुढ़ाने के बाद, लाल दानों के बाद डेढ़ गुना से ज्यादा बड़ा हो जाता है तो पल्सर क्वेसर बनता है। और पल्सर क्वेसर के बाद क्या हो जाता है, वो ब्लैक होल का रूप धारण कर लेता है। अब ब्लैक होल क्या है, तारा जो है ना एकदम भयानक तरीका से छोटा हो जाता है। अब इतना छोटा नहीं, मतलब बहुत छोटा हो जाता है, तारे के आकार से बहुत ज्यादा छोटा हो जाता है, एकदम ज्यादा उसका घनत्व यानी डेंसिटी जो होती है बढ़ जाती है, एकदम मतलब हो जाता है कठोर, एकदम मजबूत हो जाता है। इतना मजबूत हो जाता है कि ब्लैक होल पर की अगर ब्लैक होल तारे पर का एक चम्मच अगर मिट्टी वहां से उठाया जाए, मतलब एक चम्मच वहां के जो कण उठाया जाए, कण मान के चलो कण वहां को उठाया जाए एक चम्मच, तो एक चम्मच कण जो होता है दस हाथी के पावर के बराबर होता है, यानी दस हाथी के वजन के बराबर वहां के एक चम्मच कण होगा। एक चम्मच मिट्टी ब्लैक होल का दस गो हाथी के वजन के बराबर होगा, यानी कि वहां के एक चम्मच नहीं उठा सकते।
अब समझ सकते हैं कि वो ब्लैक होल जो, जो ब्लैक जो होल जो है तारा, यानी तारे का जो अंतिम जो रूप आ गया ब्लैक होल, वो ब्लैक होल कितना ज़्यादा पावरफुल होगा, यानी इतना भारी रहता है, इतना भारी, जो भी बताया कि एक चम्मच के बराबर दस हाथी के वजन के बराबर, यानी इतना ज़्यादा भारी होता है। अब इतना भारी चीज़ अगर किसी चीज़ से टकराएगा तो क्या होगा, तहस नहस हो जाएगी कि नहीं। इसीलिए ब्लैक होल से सबको ही डर लगता है कि ब्लैक होल जब किसी भी ग्रह से जब टकराएगा ना तो ग्रह के एकदम छेद के आर पार करके एकदम ब्लास्ट, ग्रह को खत्म कर देगा सफा, इतना भयानक भारी होता है। समझ समझ गए ब्लैक होल क्या है, यही इसी को बोलते हैं ब्लैक होल। समझ आया, समझे? तो ब्लैक होल समझ आ गया कि ब्लैक होल के, के पास कितना भारी है, ब्लैक होल बहुत भयानक भारी है। तो आज हम लोग बहुत सारी चीज़ों को समझ गए लोग। वीडियो भी काफ़ी लंबा हो गया, देखो पहला क्लास था इसीलिए थोड़ा सा स्लो में समझाना पड़ेगा, थोड़ा सा डिटेल में समझाना पड़ा, इसीलिए थोड़ा सा वीडियो लंबा हो गया। लेकिन वीडियो को अगर लास्ट तक जो बच्चे देख रहे हैं बहुत बहुत उनकी धन्यवाद है। और अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो कमेंट करके जरूर बताएं, और कमेंट करके जरूर बताएं कि लास्ट तक आप वीडियो देखें और कैसा लगा वीडियो ये भी जरूर बताएं, और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के पास शेयर करें, किस तरह का वीडियो लग रहा है वो सारे बच्चों को बताते रहें और सारे बच्चों को इस चैनल से जोड़ते रहें। इस चैनल पर इसी तरह से पढ़ाया जाएगा, Geography को बेहतर तरीका से पढ़ाया जाएगा और वीडियो को थोड़ा सा और स्लो करके, और ये सॉरी स्लो मतलब और छोटा करके पढ़ाया जाएगा। आज थोड़ा इंट्रोडक्शन क्लास था इसलिए थोड़ा लंबा हो गया, तो यहीं पे ख़त्म करते हैं इस वीडियो को। दूसरा जो टॉपिक आएगा सौरमंडल, उसको शुरू किया जाएगा, तो फिर दूसरे किसी वीडियो मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय भारत।